नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे छोटे बच्चों के लिए उपयोग होने वाली syrup के बारे में। जानिए कौन सी syrup कब यूज़ की जाती है। आपको ज़रूर जानना चाहिए छोटे बच्चों के लिए जो syrup use हो रही है वो किस काम आती है, कौन सी बीमारी में उसको यूज़ करते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। चलिए बात करते हैं। सबसे पहले syrup है मॉन्टेक एलसी किड syrup. ये इसका ब्रांड नेम है। इसके अंदर मॉन्टेल्यूका सोडियम और लिवोसेट्रिजिन है। तो इसका उपयोग जब भी एलर्जी होती है छोटे बच्चों को, एलर्जी के कारण नाक से पानी आता है और बार बार छींकें आती है तो उसके इलाज में ये यूज़ होती है। साथ ही साथ अगर सांस लेने में दिक्कत आती है, हे फीवर हो जाता है और त्वचा में अगर एलर्जी होती है तब ये Montek LC kid syrup use की जाती है। नेक्स्ट syrup है grilinctus bm syrup, जिसके अंदर टर्ब्यूटालिन सल्फेट है और ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड है। ये syrup जब छोटे बच्चों को सांस लेने में दिक्कत आती है और साथ ही साथ सीओपीडी यानी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ और ब्रोंकाइटिस, तो ये तीनों मिला के अगर हम बात करें तो जब भी छोटे बच्चों को सांस लेने में दिक्कत आती है तो उसके इलाज में ये grilinctus bm syrup use की जाती है। साथ ही साथ अगर खांसी भी आती है तो उसके इलाज में ये यूज़ होती है। नेक्स्ट बात करते हैं सोफ्लोसिन एम सस्पेंशन के बारे में। इसके अंदर ओफ्लॉक्सासिन और मेट्रोनिडाजोल है। ये एक एंटीबायोटिक सस्पेंशन है। तो इसका उपयोग जब भी शरीर में बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होता है छोटे बच्चों को तब किया जाता है। जैसे कि पेट में इन्फेक्शन हो जाता है और दस्त हो जाती है, डायरिया हो जाता है, तो उसके इलाज में ये सस्पेंशन यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं ऑनडेम syrup के बारे में, जिसके अंदर ऑनडेनसेट्रॉन है। तो इसका उपयोग कब करेंगे? जब छोटे बच्चों को उल्टी होने लगती है, ज़्यादा उल्टी जो है कंट्रोल नहीं होती है, दूध पीते ही बच्चा उल्टी करने लग जाता है या कुछ खाने के बाद वो उल्टी करने लग जाता है, तो उल्टी ना हो, उल्टी को रोकने के इलाज में ऑनडेम syrup यूज़ की जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं सोल्विन कोल्ड syrup के बारे में, जिसके अंदर पैरासीटामोल, फिनाइलेफ्रिन और क्लोरफेनिरामीन है। ये syrup सर्दी ज़ुकाम के उपचार में काम आती है। जब छोटे बच्चों को सर्दी ज़ुकाम हो जाता है, नाक से पानी आता है, नाक बंद हो जाता है, तब उसके इलाज में, और बुखार अगर आ रहा है तो उसके इलाज में जो सोल्विन कोल्ड syrup है यूज़ की जाती है। इसके साथ ही सिर दर्द अगर होता है तब भी ये यूज़ की जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं ओमनिक्स हंड्रेड syrup के बारे में। इसके अंदर सेफिक्साइम है जो कि एक एंटीबायोटिक है। तो इसका उपयोग बैक्टीरिया की वजह से अगर इन्फेक्शन होता है शरीर में तब छोटे बच्चों के लिए यूज़ की जाती है। कान में अगर इन्फेक्शन होता है, टॉन्सिल हो जाता है, ब्रोंकाइटिस यानी जो फेफड़ों से संबंधित समस्या होती है तब, और अगर यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन होता है मूत्र मार्ग में, तब भी ये जो syrup है ये यूज़ की जाती है, जो कि सेफिक्साइम का ओरल सस्पेंशन है।
नेक्स्ट बात करते हैं साइक्लोपाम सस्पेंशन के बारे में, जिसके अंदर डाइसाइक्लोमीन और साइमेथिकॉन है। ये एक सस्पेंशन है जो कि पेट में अगर मरोड़ आ जाती है, पेट दर्द होने लगता है, तब इसका यूज किया जाता है। तो पेट में मरोड़, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम और पेट में दर्द होने लगता है, तब ये साइक्लोपाम सस्पेंशन यूज किया जाता है। सो आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ कोई भी medicine हो बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। तो आप सभी को समझ में आ गया होगा छोटे बच्चों के लिए जो syrup use हो रही है वो किस काम आती है। इसके बाद नए नए वीडियो और आते रहेंगे, उसके लिए क्या करना है, channel को सब्सक्राइब करके रखना है। ऐसी ही नई नई वीडियोज़ आपको मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.